हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ भाग्यश्री और कुक विद Shagun में आप सबका हार्दिक स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे एक ice cream जिसका नाम है american nuts ice cream. इसमें बहुत सारे फ्लेवर है और इसमें जेली है जो बच्चों को तो बहुत पसंद आएगी और इसमें एक अलग तरह का ही टेस्ट है। इसमें चॉकलेट भी है और अलग तरह के फ्लेवर्स भी है। तो चलिए हम बनाते हैं ये क्रीमी क्रीमी वाली american nuts ice cream. जो आप देख रहे हो ना, वो एकदम बहुत ही बढ़िया क्रीमी बनी थी ice cream. तो सबसे पहले आप क्या करिए, ये लाल बटन है सब्सक्राइब का, उसे क्लिक करिए और उसके बाजू में जो घंटी का बटन है उसको भी प्रेस कर दीजिए। इससे क्या होगा, मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँगी आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाएगी और आप वीडियो सबसे पहले देख सकते हो। ये बनाते हैं ice cream.
तो मैंने यहाँ पे लिया है
एक सॉस पैन, आप कढ़ाई या पैन कोई भी यूज़ कर सकते हो। इसमें मैंने डाला है एक कप दूध डाला है। इससे हम बनाएंगे हमारा ice cream का एक बेस तैयार करने वाले हैं। और इसमें मैंने डाला है आधी बड़ी चम्मच कॉर्नफ्लावर डाला है। आप कॉर्नफ्लावर के जग, जगह पे वनीला कस्टर्ड भी डाल सकते हो। और यहाँ पे मैंने चार बड़ी चम्मच शुगर डाला है। वैसे तो हम जो whipping cream यूज़ करने वाले हैं इसमें, वो मैंने स्वीट ही ली है, बट ये ice cream थोड़ा सा स्वीट होता है, इसलिए मैं यहाँ पे चार बड़ी चम्मच मैंने शुगर ऐड की है। अभी मैंने गैस की फ्लेम ऑन नहीं की है, गैस चालू नहीं किया है। उससे पहले हम इसको, इसको एक मिक्स दे देंगे। ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाए, उसमें कोई लम्स ना रहे, तब हम गैस की फ्लेम ऑन करेंगे और गैस की फ्लेम ही हम यहाँ पे मीडियम ही रखेंगे और उसको हमें लगातार चलाते रहना है। इससे क्या होगा कि वो नीचे चिपके ना। और इसको पकते पकते करीब छः सात मिनट लग ही जाते हैं, जब तक वो अच्छी तरह से ठीक नहीं हो जाता, बहुत ठीक भी नहीं करना है हमें, तब तक उसे पकाना है। छः सात मिनट के बाद वो कम्प्लीटली ठीक हो चुका है। अब गैस की फ्लेम हम ऑफ़ कर देते हैं। यहाँ पे हम हमारा जो दूसरा बेस है वो तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है एक कप whipping cream लिया है। ये whipping cream शुगर वाली है, स्वीट है। तो हम इस whipping cream को हमें तब तक बीट करना है जब तक नहीं आ जाते तब तक हमें करना है।
सॉफ्ट स्टिपिक इस।
इसे हमें एकदम बहुत ही बीट नहीं करना है। हमें यहाँ पे इसको एक सॉफ्ट हमें एक क्रीम बेस चाहिए यहाँ पे। तो हमारी क्रीम बहुत अच्छी तरह से बीट हो चुकी है। अभी मैं इसको और भी थोड़ी देर के लिए बीट करूँगी, जिसे हमें परफेक्ट जो सॉफ्ट क्रीम चाहिए वो हमें मिल जाए हमारे ice cream के लिए। यहाँ पे हमें कोई भी शुगर का उपयोग नहीं करना है, कोई शुगर ऐड नहीं करनी है, क्योंकि ये क्रीम पहले से ही मीठी ही क्रीम है।
तो हमारी क्रीम एकदम परफेक्ट बीट हो चुकी है जैसे हमें चाहिए। अब इसमें मैं डालूँगी दो बड़े चम्मच चॉकलेट चिप्स डालूँगी, क्योंकि american dry fruits ice cream में चॉकलेट चिप्स होते हैं। और यहाँ पे मैंने कुछ नट्स लिए है, पिस्ता लिया है, बादाम लिया है और काजू डाले हैं। सब नट्स के हम छोटे छोटे टुकड़े कर देंगे, उसके बाद ही हम इसको इसमें डालेंगे। इससे क्या होगा कि जब हम खाएंगे तो हमें ये बहुत ही ice cream टेस्टी लगेगी। यहाँ पे मैंने कलरफुल जेली ली है। ये जेली आपको मार्केट में इजीली मिल जाएगी। ये अलग अलग जेली आती है, स्ट्रॉबेरी फ्लेवर है, पाइनएप्पल फ्लेवर है, ऑरेंज फ्लेवर में है, सब अलग अलग फ्लेवर में है। इसको मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है, उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया है। और यहाँ पे मैंने स्ट्रॉबेरी एसेंस के दो ड्रॉप्स लिए हैं। आप स्ट्रॉबेरी, पाइनएप्पल, ऑरेंज सब फ्लेवर के आपके पास हो वो डाल सकते हो। अगर आपके पास मिक्स फ्रूट एसेंस हो तो वो बेहतर है, वो एक ही बार में आप सब एसेंस इसमें डाल सकते हो। यहाँ पे मैंने अलग अलग एसेंस यूज़ किया है। अब यहाँ पे मैंने ऑरेंज एसेंस डाला था, अब ये मैंने वाइट रोज़ एसेंस के थोड़े से ड्रॉप्स डाले। इससे क्या होगा कि बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा हमारे ये ice cream में। और आप पाइनएप्पल एसेंस हो तो वो भी आप यहाँ पे डाल सकते हो, वो भी बहुत ही अच्छा लगता है। अगर मिक्स है तो मिक्स एसेंस ही डाल दीजिए आप। उसके बाद मैं इसको मिक्स कर दूंगी अच्छी तरह से। सब हमने जो डाला है नट्स या जेली वो सब अच्छी तरह से इसमें मिक्स हो जाएगा। बस तो हमारा ice cream अब ये ice cream बेस रेडी है। अब हमें इसको सेट ही करना है। और हाँ, इसमें जो हमने कॉर्नफ्लोर मिल्क बनाया था वो गाढ़ा मिल्क, वो हमें पूरे का पूरा इसमें ऐड कर देना है। उसके बाद हम फिर से उसको एक मिक्स दे देंगे। तो जो ये दूध और क्रीम थी दोनों अच्छी तरह से इसमें मिक्स हो चुकी है। हमें उसको ज़्यादा बीट नहीं करना है, जस्ट मिक्स ही करना है। तो ये कितना क्रीमी हमारा जो ice cream है वो तैयार हो चुका है। अब हम इस ice cream बेस को डालेंगे, एक एयर टाइट कंटेनर में डालेंगे। और आपके पास कोई भी केक टीन हो या ब्रेड टीन हो उसमें भी आप डाल के उसको सेट कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने इसको टिन में ट्रांसफ़र कर लिया है और देखो आप कितना क्रीमी क्रीमी ये लग रहा है। और खाने के बाद तो ये बहुत ही बहुत ही अच्छा लग रहा था।
टॉपिंग में उस, उसके ऊपर मैंने ये जेली के जो पीसेस थे छोटे छोटे उसे मैंने उसको डेकोरेट किया है और यहाँ पे मैं थोड़े से चॉकलेट चिप्स से भी उसको गार्निश करूँगी। आप, आपको नट्स से करना हो तो आप बादाम, काजू, पिस्ता वगैरह से भी ऊपर कर सकते हो। यहाँ पे मैंने इसको क्लिंग रैप कर दिया। इससे क्या होगा कि हमारे ice cream में जो बर्फ़ के गांठें होती है वो नहीं जमेगी, बर्फ़ नहीं जमेगा और हमारे ice cream को एकदम स्मूथ और क्रीमी बनाएगा। तो अब इस ice cream ice cream को हम ओवरनाइट पूरी रात या आठ से नौ घंटे तक इसको फ्रीज़र में फ्रीज़ होने देंगे। तो आठ से नौ घंटे के बाद ये हमारी ice cream बिल्कुल अच्छी तरह से जम चुकी है। इसमें कोई भी आइस क्रिस्टल नहीं दिख रहे हैं। तो देखिए ना हमारी ice cream कितनी अच्छी दिख रही है और टेस्ट में भी वो एकदम अच्छी और क्रीमी बनी थी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरी चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए और अपने फ्रेंड्स और फैमिली ग्रुप में उसको शेयर कीजिए। अगर आपको ये अच्छा लगा हो तो कमेंट्स बॉक्स में आप इसको कमेंट भी कर सकते हो और इसी तरह के अच्छे वीडियो हम आगे लाते रहेंगे, तो प्लीज़ आप मेरी चैनल पे बने रहिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।